क्या आप जानते हैं Hot Air Balloon इंसान को हवा में ले जाने वाली पहली सक्सेसफुल फ्लाइट टेक्नोलॉजी है? हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Experience Kerala एपिसोड नंबर सात में। आज हम बात करेंगे Hot Air Balloon ride की। ये राइड हमने ली थी Munnar में। ये राइड जितनी मज़ेदार और हैरत अंगेज होती है, उससे भी कहीं ज़्यादा मज़ेदार और हैरत अंगेज होता है इसका बैलून का रेडी होते हुए देखना, जैसे कि आप यहाँ वीडियो में देख रहे हैं। ये जो बड़ा सा कपड़ा आप यहाँ देख रहे हैं ना, यही कपड़ा हमें ऊपर हवा में लेके जाएगा, जिससे कि हम पूरा Munnar सिटी हवा से देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो वीडियो पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के जो नोटिफिकेशन है वो आपको टाइम पर मिलते रहें। तो Munnar में जगह जगह पर आपको इस तरह की Hot Air Ride लेने का मौका मिल जाएगा। पाँच से आठ मिनट की ये राइड होती है, जिसके लिए आपको पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपीज़ पर पर्सन देना होगा। हमारी राइड बहुत ही मज़ेदार थी, लेकिन थोड़ी सी डिसअपॉइंटमेंट वाली थी, because balloon को ढाई सौ मीटर की ऊंचाई पर लाकर इन्होंने एक जगह पर रोक कर खड़ा कर दिया था। मतलब हम हवा में, आसमान में, खुले आसमान में ये जो बैलून है इसको उड़ने की परमिशन वहाँ की गवर्नमेंट नहीं देती है। लेकिन फिर भी इसमें बैठकर ऊपर जाना ही बहुत मज़ेदार Experience था। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा कि इसको रेडी होते हुए देखने का Experience जो वर्ड्स में बयान भी नहीं हो सकता, तो मैं उसकी कुछ वीडियोस यहाँ पर लेकर आई हूँ ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि देखिए कितने अच्छे तरीके से ये बैलून जो है बनकर रेडी हो रहा है, हमें हवाई सैर कराने के लिए तैयार हो रहा है। एक्चुअली हम इसे देखने के लिए स्पेशल नहीं गए थे, ये कोइंसिडेंट ही था। हमारे गाइड ने हमें बताया था कि अगर हम दिन में जाएंगे तो बहुत लंबी लंबी लाइंस होंगी। Hot Air Balloon के लिए बहुत लंबी लंबी लाइनें रखती हैं ताकि आप उसमें सैर कर सकें, और बारी जल्दी जल्दी आती नहीं है। इसलिए हमें हमारे गाइड ने बताया था कि अगर हम अर्ली मॉर्निंग जाएंगे तो हमारा सबसे पहला नंबर लग जाएगा। तो हम सुबह छः बजे वहाँ पहुँच गए थे साइट पे। तो वहाँ जाकर देखा कि ये बैलून रेडी हो रहा है, तो बहुत ही एक्साइटिंग था इसे देखना। देखिए कितना बड़ा ये नायलॉन का कपड़ा है, जिसमें कि कूलर के थ्रू ये देखिए बड़े-बड़े पंखे लगाकर इसमें हवा भरी जा रही है। तो ये जो कपड़ा है, ये जो छतरी या बैलून जो भी कह लीजिए, इसको पर्टिकुलर लैंग्वेज में ऑनवेब कहा जाता है। और इसके साथ ये वीकर बास्केट जो है एक अटैच की जाती है, जिसे गंडोला कहते हैं। तो ये बीकर बास्केट जो होती हैं वो अलग-अलग साइजेस की होती हैं। ये डिपेंड करता है बैलून के ऊपर की वो कितनी कैपेसिटी वाला बैलून है। तो एक इंसान से लेकर तीस मेंबर तक के लिए ये बास्केट्स उस तरह से बनाई जाती हैं, डिज़ाइन की जाती हैं। तो हमारी वाली जो बास्केट है ये चार लोगों को ले जाने वाली थी, क्योंकि एक स्टैंडर्ड साइज़ बास्केट होती है। ये एक बिल्कुल स्टैंडर्ड साइज Hot Air Balloon है। यहाँ पर शायद Munnar में इससे ज़्यादा की परमिशन भी नहीं है।
तो जो है इसमें हम तीन लोग थे और चौथे हमारे साथ एक पायलट थे। देखिए इस तरह से सिलेंडर जो है दो इसमें पड़े हुए आपको दिख रहे होंगे बास्केट के अंदर, और ये दो बर्नर जिनके थ्रू फ्लेम जो है वो बलून में एयर को गर्म करने का काम करेगी। इन बर्नर्स के थ्रू जो फ्लेम है वो इंजेक्ट कराई जाती है इस एनवलप में ताकि अंदर की हवा गर्म हो जाए। और ये जो गैस होती है ये प्रोपेन गैस होती है और लिक्विड फॉर्म में होती है गैस। और देखिए कितना सूदिंग है इस बैलून का बनकर अपने आप खड़े हो जाना इस तरह से, बहुत ही अच्छा लग रहा है ना। अब जैसे ही ये देखिए इन्होंने फ्लेम ऑन कर दी है, अब जैसे ही ये अंदर की हवा गर्म हो जाएगी ये हल्का होकर उड़ने लग जाएगा। तो जब ये हल्का होकर उड़ने लग, उड़ने जैसा हो गया था तो इसको पकड़ के रखा जाता है, रस्सियों से बांध के रखा हुआ था। तो फिर हमें इसमें बिठा दिया और ये देखिए फिर कितने आराम से धीरे धीरे ये ऊपर जा रहा है। और बास्केट के अंदर ये जो आप दो होल देख रहे हैं, इन्हीं में पैर रखकर अंदर जंप किया जाता है। कोई दरवाज़ा नहीं होता जिसे खोल के हम अंदर जा सकें, इनमें पैर रखे जाते हैं, फिर ऊपर जंप करके अंदर जाया जाता है। तो धीरे धीरे ये हमारा जो Hot Air Balloon है वो ऊपर को जा रहा है और बस इसको एक ऊंचाई पर लाकर वहाँ पर ये खड़ा कर देंगे। देखिए तभी ये रस्सियों से बंधा हुआ है। तो बस वहाँ खड़े खड़े ही आप वहाँ पर फोटोग्राफी कर सकते हैं, वीडियोग्राफी कर सकते हैं और पूरे Munnar सिटी का नज़ारा ले सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया अनुभव होता है Hot Air Balloon में देखने का, जाने का। सब जगह पर तो ये चीज़ें मिलती भी नहीं हैं, तो अगर आप केरल जाएं तो मिस मत कीजिएगा इस एक्टिविटी को, क्योंकि हम घर से बाहर जाते हैं कुछ अलग करने ही तो जाते हैं। तो कुछ अलग कीजिए, इंजॉय कीजिए, Kerala ट्रिप का पूरा मज़ा लीजिए और उसमें अपने Hot Air Balloon की राइड को ज़रूर शामिल करिएगा। Hot Air Balloon से जुड़ी हुई और रोचक जानकारियाँ और इसका जो बैलून का साइज़ है, जो इससे जुड़े हुए रोचक फैक्ट्स हैं, वो सारे मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर मैं यहाँ बताऊंगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और इतनी लंबी तो ये राइड भी नहीं थी। तो ये सारा कुछ अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा मैं अलग-अलग और भी मेरे पास वीडियोस हैं और भी अलग-अलग एक्साइटिंग गेम्स, एडवेंचर्स मेरे पास हैं जो कि मैं टाइम टाइम पर आपको आपके साथ शेयर करूंगी। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। अभी इससे पहले का हमारा एक एपिसोड हमने टी फैक्ट्री टूर जो है वो शेयर किया था, अगर आपने नहीं देखा तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो ज़रूर से देखिएगा Kerala के ये वीडियोस मेरे, और अगर वीडियो अच्छे लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और नया Experience लेकर, तब तक thank you, bye bye.